हीरामन के व्यक्तित्व की विशेषताओं पर अब हम लोग चर्चा करेंगे और हीराबाई के चरित्र की चर्चा करेंगे। यह फणीश्वरनाथ रेणु की कहानी तीसरी कसम के दो पात्र हैं, प्रमुख पात्र हैं। किसी नाटक, कहानी, कथा आदि में आए पात्रों की सोच, कार्य पद्धति आदि के बारे में सूचना देना उस पात्र का चरित्र चित्रण कहलाता है। फणीश्वरनाथ रेणु जी की आंचलिक कहानी तीसरी कसम के अंतर्गत दो चरित्र हैं, हीरामन और हीराबाई। इन दोनों के इर्द गिर्द की ही संपूर्ण कहानी घूमती है। इस कहानी का प्रधान चरित्र हीरामन है। वह कहानी का नायक है और कहानी उसी के जीवन की तीन घटनाओं पर आधारित है। उसके व्यक्तित्व की पहचान यह है कि वह एक चालीस साल का हट्टा कट्टा काला कलूटा देहाती नौजवान है। उसकी बचपन में शादी हुई थी, लेकिन गौने से पहले दुल्हन मर गई, दूसरी शादी नहीं हुई थी। वह चंपानगर का रहने वाला था और फारबीसगंज के बाजार में उसकी ख्याति एक पक्के गाड़ीवान की थी। उसे अपनी गाड़ी और अपने बैलों के सिवाय दुनिया की किसी और बात से विशेष दिलचस्पी नहीं थी। हीरामन की दिलेरी, सचेतन सचेतनता, आत्मीयता, ईमानदारी, सरलता, सज्जनता और करुणा उसके अंदर बैठे इंसान को प्रकट करती है। हीरामन के चरित्र की साहस, निडरता और ईमानदारी तीन विशेषताएं रही हैं। उसके साहस की परीक्षा तब होती है जब सीमा के पार तराई में उसकी गाड़ी पकड़ी गई थी और उस समय उसकी गाड़ी में न केवल चोर बाजारी का माल था, अपितु महाजन का मुनीम भी छिपा हुआ था। अब दरोगा जी की कैद से किसी का भी छुटकारा पाना नामुमकिन था, लेकिन हीरामन ने हिम्मत से काम लिया और साहस करके तीन चार गाड़ियों की आड़ में छिपकर अपने बैलों के गले की रस्सियां खोल दी और उन्हें उन्हें लेकर तराई के जंगलों में भाग गया। रात भर अंधेरे में और घनी झाड़ियों में भागने के साहस में न केवल उसे दो साल जेल की सजा से बचाया, बल्कि उसके बैलों की सरकारी नीलामी होने से भी बचाया था। यह उसके साहस की शौर्यगाथा है। अब उसकी निडरता का प्रसंग सुन लीजिए। पिछले साल सर्कस कंपनी के बाघ को ढोने वाली बाघ गाड़ी के दोनों घोड़े मर गए। सर्कस कंपनी के मैनेजर ने ऐलान किया कि जो भी गाड़ीवान यह काम करेगा उसे सौ रुपया भाड़ा मिलेगा। एक दो गाड़ीवान ने इस बात को अंजाम देने की कोशिश की, किंतु असफल हो गए। उनके बैल बाघ गाड़ी से डर कर भाग गए। हीरामन ने इस चुनौती को स्वीकार किया और अपने बैलों को समझाया कि यही अवसर है।
अपनी खोई हुई बैलगाड़ी बनवाने का। उसने अपने बैलों से कहा, अरे पिंजड़े में बंद बाघ का क्या डर? मोरंग की तराई में दहाड़ते हुए बाघों को देख चुके हो, फिर पीठ पर मैं तो हूँ ही, फिर क्या? एक एक करके दोनों बैल बाघ गाड़ी में जुट गए। हीरामन ने अपने कार्य को अंजाम दिया। इसी तरह ईमानदारी भी हीरामन के चरित्र का आभूषण है। वह आम आदमी की तरह गलतियाँ तो करता है, लेकिन गलतियों का एहसास होने पर उन्हें दोबारा न करने की कसम खाता है। ये कस्में उसके चरित्र के ईमानदारी को प्रकट करती हैं। हीरामन की सादगी, शालीनता उसकी सेवा के कायल रेणु भी थे। उनके अनुसार हीरामन स्वभाव से भोला भाला, विनोद प्रिय और निस्वार्थ व्यक्ति है। यह उसके भोलेपन का, भोलेपन को दर्शाता है कि वह भूत प्रेत में विश्वास करता है और सवारी में बैठी औरत के उल्टे पांव होने की आशंका से डर जाता है। वह बातें करने में पारंगत है और उसकी बातों में हास्य के फव्वारे छूटते हैं। वह कानपुर शहर का नाम, शहर के नाम को बड़े व्यंग से हंसी में तब्दील करते हुए कहता है कि तो फिर नागपुर नाक का ही शहर होगा। लोगों ने न जाने शहरों के क्या क्या नाम रखे हैं, कान, नाक, आँख आदि। उसकी यह विनोद प्रियता उसके व्यक्तित्व को प्रभावशाली बना देती है और हीरामन निस्वार्थी है। वह हीराबाई से जलपान के लिए लाए गए दही चूड़ा के पैसे नहीं लेता है। फारबिसगंज पहुंचने पर भी जब हीरामन होटल से कुछ लाने के लिए निकलता है, तब हीराबाई उसे पैसे देने लगती है तो वह कहता है कि आप बार बार पैसे मत निकालिए। इन छोटे छोटे प्रसंगों में उसकी निस्वार्थ भावना प्रकट होती है। हीरामन के चरित्र की सबसे बड़ी विशेषता है सहृदयता। उसके हृदय में हीराबाई के प्रति निर्विकार प्रेम, परमादर और सम्मान की भावना है। यह जानते हुए भी कि हीराबाई नौटंकी में काम करने वाली औरत है और ऐसी औरतों के प्रति सामाजिक मन की, मन में बुरी मान्यताएं घर कर चुकी हैं, वह हीराबाई से दिल का रिश्ता जोड़ लेता है। उसे अपने सपनों की महुआ घटवारिन मानता है और उसके हृदय की यह उदारता जाने अनजाने में उसे मानवीयता के शिखर पर विराजमान कर देती है और उसके चरित्र को महान बना देती है। इस प्रकार हीरामन एक सच्चा, सीधा साधा, मेहनती गाड़ीवान है जो सुसंस्कारी है, उसमें आत्मीयता के गुण विद्यमान है। तीसरी कसम कहानी उसी के इर्द गिर्द घूमती है। निसंदेह वह कहानी का नायक है। कहानी का दूसरा मुख्य चरित्र हीराबाई है। प्रथम दृष्टि में हीराबाई का व्यक्तित्व कहानी के नायक हीरामन के अत्यधिक प्रभावित करता है। कहानी में उसके बाह्य व्यक्तित्व का वर्णन भी आता है।
उसकी एंट्री रात के अंधेरे में होती है, वह हीरामन की सवारी बनकर आती है, लेकिन वह उसे देख नहीं पाता। जब उसकी गाड़ी करवट लेती है और चांदनी रोशनी गाड़ी के पर्दे के अंदर जाती है, तब उसका खूबसूरत चेहरा हीरामन को दिखाई देता है। उसे देखते ही हीरामन के मुख से परी शब्द निकलता है। तात्पर्य यह है कि हीराबाई बहुत सुंदर है, परी की तरह। उसकी आवाज़ भी हीरामन को बच्चों की तरह मिठास भरी लगती है। जाहिर है कि वह रूप रंग की दृष्टि से हीराबाई एक सुंदर स्त्री है। हीराबाई मथुरा मोहन कंपनी की मशहूर नायिका थी और लैला का किरदार भी निभाती थी। उसकी अदाकारी पर हजारों लोग फिदा हैं। स्पष्ट है कि हीराबाई एक कुशल कलाकार है और उसने अपनी कला से सभी को प्रभावित कर दिया है। इतनी लोकप्रियता के बावजूद हीराबाई के चरित्र में घमंड या अहंकार नहीं है। वह हीरामन के साथ एक साधारण महिला बनकर प्रेम पूर्वक व्यवहार करती है, उसे मीता कहकर संबोधित करती है। इतना ही नहीं, वह उसे अपने साथ जलपान करने के लिए न केवल आग्रह करती है, बल्कि स्वयं अपने हाथों से हीरामन के लिए पत्तल बिछा देती है। न वह हीरामन को छोटा व गरीब समझकर उसके साथ भेदभावपूर्ण व्यवहार करती है और न ही उसे पुरुष समझकर अलग थलग करती है। यह समानता की भावना हीराबाई के चरित्र को प्रभावशाली बना देती है। हीराबाई के चरित्र की एक विशेषता यह रही कि वह बहुत विनम्र स्वभाव की महिला है। इसकी प्रतीति तब होती है जब हीरामन का गीत सुनकर वह उसे अपना गुरु मान लेती है। वह कहती है कि गुरु सिखाने वाला होता है और तुमने मुझे इतना मधुर गीत सिखाया है, इसलिए मैं तुम्हें अपना गुरु मानती हूँ। संवेदनशीलता हीराबाई के चरित्र की सबसे बड़ी विशेषता है। उसके मन में भोले भाले और निश्चल हीरामन के प्रति हमदर्दी है। वह उसकी गरीबी को भली भांति समझती है और उसे नौटंकी के शो के टिकट देती है। उसका बटुआ अपने बैग में रखती है। वह अपने दुख उसके साथ बांटती है। वह हीरामन से प्रेम करती है, लेकिन अपने हालात से मजबूर होने के कारण अपने प्रेम का इजहार नहीं करती। उससे विदा लेते समय दुखी होती है और अपने गम को आंखों से अभिव्यक्त करती है। इस तरह कहानी में हीराबाई का चरित्र अति महत्वपूर्ण है। यह चरित्र कहानी को सशक्त बनाता है। इसके अतिरिक्त कहानी में अन्य गौण चरित्र धनीराम, पलटदास, लालमोहन, गाड़ीवान, हीरामन की भाभी और हीरामन का भाई आदि भी चरित्र चित्रण किया गया है, जो कहानी के आगे बढ़ाने में सहायता करते हैं। कहानी में पलटदास का चरित्र धार्मिक वृत्ति का है। उसे हर जगह राम, सीता, लक्ष्मण दिखाई देते हैं। जब उसने जब उसे हीरामन उसकी जगह गाड़ी में बैठने के लिए कहता है और वह बैठ जाता है, तब उसे हीराबाई में सीता के दर्शन होते हैं। सो रही हीराबाई को देखकर उसे थकी हुई सीता याद आती है। जब वह सीता माता के चरण छूने की कोशिश करता है, तब हीराबाई हड़बड़ा हट से उठ जाती है और उसे भगा देती है। इसके अलावा भी कहानी में लालमोहन, लहसनवा, धनीराम, आदि चरित्र है। चरित्र इन सभी कहानी को रोचक, सजीव और सचित्र बनाने के विशिष्ट भूमिका निभाते हैं। इनके महत्व को भी भूला नहीं जा सकता। अंततः फणीश्वरनाथ रेणु की कालजयी कहानी तीसरी कसम में हीरामन और हीराबाई Hindi कथा साहित्य जगत के अत्यंत ही दुर्लभ पात्र हैं। इस प्रकार आप हीरामन और हीराबाई के चरित्र को देख सकते हैं।